और एक निवेदन आप सक्से करूंगा जिसके घर में किलेश ज्यादा मचता हो बहुत ज्यादा किलेश मच रहा हो बहुत ज्यादा जगड़े होते हो बहुत ज्यादा तो महाराद संकर भगवान पर थोड़ा सा चावल एक कटोरी में गला लो थोड़ा सा चावल गला पर उस बुद्वार के दिन कोई भी बुद्वार संकर जी के मंदर में जाकर संकर भदवान के शिवलिंग पर उस चावल का लेपन करो साथ लोटा पानी मात प्रस्ताई सेवन साथ लोटा पानी संकर को समर्पित करो शिप को समर्पित अपनी काम ना करकर आवान शंकर को आपने उप्तन लगाया था वही कटोरी घर लेकर आप घर के मूल मूल इस्थान जो भी हैं हर हॉल में कमरे में उसकी एक एक बिंदी लगा दीजी मातर तीन बुद्भार आप कर लीजी आपके घर में कभी खिलेश नहीं हो सब भूमी का कितना भी दोश होगा सिद्धो जिस घर में रुपिया आ रहा है जा रहा है एक रुपे कमा रहा है सब रुपे खर चो रहा है घर में पैसा नहीं दिख रहा है बेपार तो अच्छा कर रहा है घर में चार-चार लोग कमा रहा है सब कोई मिलकर कमा रहा है तो भी पैसा नहीं दिख रहा है तो भी शिव महापुरान की खत्ता करती है तिली का लेपन, तिली काले कलर की तिल को लेकर उसके साथ में थोड़ा सा चावल, थोड़ा सा चावल, और हमारी यहां चावल के साथ में चावल की धान आती है, आपको बजान में मिल जाएगी चावल की धान, जिसको जो का बाग अलग हो पर चावल की धान कहते हैं इन टीनों को एक कटोरी में रख लो पांई में गलाना नहीं है बस कटोरी में माहरचा दरवाजे के नजदीक में जब दरवाजे से अपन बहार निकलते हैं तो उल्टे भागनाह है उसको रख दिया घर से एक लोटा पानी जिसमें कच्छा दूद मिला हो वो कटोरी शनिवार के दिन रखकर रविवार को उठाकर ले जाकर कलस नीचे रखकर सीधे हाथ में कटोरी रखकर संकरजी को समर्पित कर दो जल चड़ा दीजिए बाबा भोले नापके जो चरण पादुका है उस पादुका में वही तिल्ली वही चावल का भाद वही जो आप चावल का धान बोलेंगे धान उसको लेकर दोनों भाग पर समर्पित कर दो आते समय वो दोनों भाग पर चड़ी हुई तीनों चीज़े उठाकर लेकर आ जाए दुकान में व्यपार में वहसाय वाली जगा पर उसको रख दीजिए कभी जिन्दगी में संपदा कम नहीं होगी हुआ संपदा बढ़े तीन रविवार आपको कर दो सुक की प्रापती के लिए ये भूमी के दोशकों मिटाने के लिए आपको कठा में पहले भी कहा था बार नप्षत्र समय घडी पल दिन ये जितने भी बनाए है मेरे महादेव ने बनाए मेरे शंकर ने निर्मित कि एक एक पल एक एक घडी एक चण शिल बनाता चार महिने चतुर मास के भगवान विश्णू देव सोनी एका दसी पर जब सोने जाते हैं तो भगवान संकर को बुला करते हैं ये चार महिने जितना दान, पुन्य, सत्कर्म, संकीर्तन, भजन, कीर्तन जो होगा संकर ये में नहीं करा सकता तुम करा सकते हैं इसलिए चतुर मास की शुरूबात ही स्रावन से इसलिए चतुर मास की शुरुवात ही स्रामन से संकर कते हैं, पहले जल में चड़वाता हूँ पहले मैं भजन करवाता हूँ, इसमन करवाता हूँ, कीर्टन करवाता हूँ जितना भजन, दान, पुन, इसमन, नाम, कीर्टन जो होगा, चतुर मास की अंतरगत दान करो, पुन्य करो, सतकर्म करो, चाहे गउ माता को दो, चाहे बेहन बेटी को दो, चाहे किसी भिक्चुक को कुछ दो, उस समय तुमारे चेहरे पर सल नहीं होना चाहिए, उस समय तुमारे चेहरे पर तुमारी नेनों में अश्रू नहीं होना चाहिए, उस समय तुमारे च यह 2000 रुपए दिये और भावी का मुभगोने जैसा हो गया चेहरा उत्तरा हुआ भाई राखी बंदवाने बेठा तो पहले जेव में अंदर से जाकर पत्नी से पूछ कर आया इसको 500 देना है कि 300 देना राखी बंदवाने से पहले पाटे पर बेठने से पहले आसन पर बेठने से पहले सोफे पर बेठने से पहले जब भाई राखी बंदवाने बेठता है तो पहले अंदर जाकर अपनी धर्म पत्नी से कुछता कितने दिना है क्यों भहिया कमातू रहा है लातू रहा है तो फिर धरम पतनी से क्यों कुछा कि कितना देना पतनी को यह कहना था आज मेरा मन है बेहन साल भर से नहीं आई कुछ तो लागडाउन में चार महने से फोन तक पर बाती बात होती रही आईनी एक साल हो गया मेरा मन कर रहा है आज मेरी बेहन को मैं दो हजार रुपे दे दू सारी के के भी हो जाएंगे चूडी के भी हो जाएंगे और ढेना हो जाएं आज मेरा मन कर रहा है तुम्हें है बोलना चाहिए तुम्हें बताना चाहिए और अगर पतनी को कहे पती कि तुम 2000 रुपे दे रहे हो तो धर्म पतनी का फर्ज है धर्म पतनी का फर्ज है क्योंकि तुम भी किसी की बेहन हो तुम भी किसी की बेटी हो तुमारा फर्ज है कि तुम अपने पती को कहो सुनो, 200 देओ मना नहीं है पान्सो रुपए लग से चूड़ी के दे दो पान्सो रुपए लग से बेहन बेटी आई है तो गाड़ी का किराया दे दो यह जब धर्म पतनी अपने पती को कहेगी पती के चेहरे पर प्रसंदता होगी मुझे उम्मीद है आज आप अपनी ननंद को दे रहे हो तो आप जो अपने माई के जाओगे तो आपकी विभावी इतना ही सम्मान देगी क्यों? एक उंगली जो हम किसी पर उठाते हैं तो ये तीन उंगली हमारी ओर जाती है हम एक के लिए अगर व्यवस्था करते हैं तो कहीं न कहीं आपकी विवस्था भी पूरता में हो पाती है आपकी विवस्था आपका भाव आपका आनंद आप किसी के लिए अगर समर्पित हो रहे हो आप किसी के लिए समर्पन कर रहे हो आप किसी के लिए अग्रिन हो रहे हो तो वहां से उनता का अग्रेन का भाव तुमको भी प्राप्त होगा रच्छा बंदन पर भाई राखी बंद्वाने बेट रहा है तो धरम पतनी से पूछ रहा है कितने रूपे देना है प्राण छूटने के बाद भगवान विष्णु लच्छमी से पूछे बता इसको नरत बेजू किस स्वर्ग अरे बोलो तो रहे भाई भगवान विष्णु अगर अपनी पतनी से राय ले तो भोले नाथ देने से पहले पारवती से राय ले तो इंद्र कार्य समालने से पहले इंद्रानी से राय ले तो ब्रह्मा ब्रमानी से राय ले तो नहीं नहीं अगर यमराज अपनी धर्मपत्नी अपनी धर्मपत्न दक्षिन से पूछे ए दक्षिन है तू बता कि ये जो मरा है इसको मैं स्वर्ग भेजू की नर तो सबसे जादा अगर दक्षिन हम देवी बोलेगी तो एक ही बात बोलेगी यमराज की पत्नी एक काम करिये इसको नरग भेज़ दो क्यों? क्योंकि ये कभी दक्षिन मुख करकर कोई कामी नहीं करा बोलो दक्षिन मुख करकर कोई कारे करता दक्षिन मुख करकर कोई कूजन करता लक्षिन मुखर के कौन स्मन करता buried Shopkinya को तो क्रोरा ना चीए कि ये कभी मेरी और मुखर के कभी भजन नहीं करा है इसने कभी मेरी और मुखर कर मेर को देखा थक नहीं कर था है तो लक्षिना देवी तो करोध में विचार धारणा केवल वही देखा जाता है कि उसका भाव कि उसके भाव कि सिद्धता कि पर आज का जामाना बहन जेसे ही आई रखी वानने वहीं चलो बैठो पाटे पर अंदर अभी आया अंदर गया हिटे देना और सुनो साडी पर पांद सोर पर देना बहुत है साडी भी तुदे रहे हैं और ये तुने जो अपनी नननंद के साथ करा अब तो अपने माई के जा और तेरी भावी तेरे साथ करे तो तुझे कैसा लगेगा तीन को देने से कभी नहीं घटा शुमाह पुरान की कत्था करती है पहला बेहन बेटी को देने से दोसरा गवमाता को देने से तीसरा संत ब्रहमन को देने से कभी नहीं घटा महारा बढ़ेगा घटेगा नहीं बेहन बेटी को देने से कभी घटा नहीं है कुमने जो दिया उसका चार गुना अगले साल तक तुम्हें प्राप्त हो जाएगा गवमाता को एक रोटी दी है गवमाता के निमिता से एक रुपिया निकाला है गवमाता के निमिता से एक रुपिया भी अगर तुमने दान करा है पुण्य तरह है उसके निमित का अगले वर्ष तक यही तारीक लिग कर रखना कितना पुण्य प्राप्त होता है कितना फल प्राप्त होता है कितनी लच्छमी प्राप्त होती है देने से घटा नहीं है तीसरा संत ब्रहमन को देने से कभी घटा नहीं है आपने जो दिया उसक सब्स्क्राइब करें हमाँ चेली पाई सुख्यादने लिग आपड़ें नमस्तु क्या तो नैंहाई गंदवाने का कि आप अपके दिन सही हमारे हमारे सुख्यों से नमस्तु क्यादने